Indian Navy ने फिर दिखाई ताकत। समुद्री लुटेरों के छुड़ाए पसीने। तेईस पाकिस्तानी सदस्यों को बचाया। समुद्री सुरक्षा को लेकर भारतीय नौसेना लगातार मुस्तैद नजर आ रही है। समुद्री यातायात को सुरक्षित बनाने के लिए भारतीय नौसेना अभियान के तहत अपनी कार्रवाई को लगातार अंजाम दे रही है। ऑपरेशन संकल्प के जरिए इंडियन नेवी लगातार समुद्री लुटेरों के मंसूबे पर पानी फेरती नजर आ रही है। इसी कड़ी में एक बार फिर भारतीय नौसेना ने अपने शौर्य का लोहा मनवाया है। जी हां, भारतीय नौसेना ने एक बार फिर अपनी ताकत का प्रदर्शन किया है। दरअसल समुद्री लुटेरों ने Iran की एक मछली पकड़ने वाली शिप को हाईजैक कर लिया, जिसकी भारतीय नौसेना को एक इमरजेंसी कॉल मिली, जिस पर तत्काल कार्रवाई करते हुए भारतीय नौसेना ने ईरानी शिप को बचाने के लिए अरब सागर में अभियान छेड़ दिया। घंटों की कड़ी मशक्कत के बाद आखिरकार इंडियन नेवी ने न केवल ईरानी पोत को लुटेरों से चंगुल से छुड़ाया, बल्कि चालक दल के 23 पाकिस्तानी सदस्यों को भी बचा लिया। बता दें कि इस कार्रवाई में समुद्री लुटेरों और भारतीय नेवी के बीच घंटों संघर्ष चला। नौसेना ने ईरानी शिप को लोकेट करने के बाद उसे सुरक्षित छुड़ाने की कार्रवाई को अंजाम दिया। भारतीय नौसेना और समुद्री लुटेरों के बीच तकरीबन 12 घंटे तक संघर्ष चलता रहा। आखिरकार इंडियन नेवी के बहादुर जवानों ने लुटेरों को सरेंडर करने पर मजबूर कर दिया। इसके बाद ईरानी शिप अल कंबर को एस्कॉर्ट के साथ सुरक्षित क्षेत्र में छोड़ दिया गया। भारतीय नौसेना के अधिकारियों ने बताया कि यह घटना गुरुवार की है। भारतीय नेवी ने इसको लेकर अपने सोशल मीडिया साइट एक्स पर एक पोस्ट के जरिए इसकी जानकारी भी दी है। ट्वीट में लिखा गया है, आईएनएस सुमेधा ने शुक्रवार तड़के एफवी अल कंबर सात सौ छियासी को रोका और बाद में आईएनएस त्रिशूल भी इसमें शामिल हो गया। एसओपी के अनुसार 12 घंटे से अधिक की गहन कठोर सामरिक कार्रवाई के बाद अपहृत एफवी पर सवार समुद्री लुटेरों को आत्मसमर्पण करने के लिए मजबूर होना पड़ा। चालक दल में 23 पाकिस्तानी नागरिक शामिल थे, जिन्हें सुरक्षित बचा लिया गया है। जानकारी के मुताबिक Iran की अलकंबर सात सौ छियासी नाम की पोत अरब सागर में मछली पकड़ने गई थी। इसके चालक दलों में 23 पाकिस्तानी नागरिक थे। तभी अचानक से समुद्री लुटेरों ने हमला कर शिप को हाईजैक कर लिया। भारतीय नौसेना की कमान को इसकी सूचना मिली, जिसके बाद अगवा शिप को छुड़ाने की कार्रवाई की गई। इस अभियान में गश्ती पोत आईएनएस सुमेधा की भूमिका काफी अहम रही। बता दें कि इजराइल और हमास युद्ध के बाद से अदन की खाड़ी, लाल सागर और अरब सागर में समुद्री लुटेरों की गतिविधियां बढ़ी हैं, जिसके चलते व्यापारिक जहाजों पर उनके हमलों में भी तेजी देखी गई है। भारतीय नौसेना ने एंटी पायरेसी, एंटी ड्रोन और एंटी मिसाइल हमलों को रोकने के लिए अपने युद्धपोत तैनात किए हैं। दस से ज्यादा युद्धपोत लुटेरों के खिलाफ अभियान में तैनात किए गए हैं। पांच हजार से ज्यादा नौसैनिक हैं। नौसेना ने इस अभियान में 110 लोगों की जान बचाई है, जिसमें से 45 भारतीय और पैंसठ विदेशी नागरिक शामिल हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। खबरों से जुड़े अन्य अपडेट्स के लिए बने रहें।